मैं आपको अपने चैनल में बहुत बहुत भुष्यामदीत कहता हूँ दोस्तो आज मैं आप से जो बातचीत शेर करने जा रहा हूँ वो है एपिलेपसी मिरगी तो दोस्तो बात को आगए शुरू करने से पहले मैं आप से घुजारिश करता हूँ कि आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेला आइकान बटन को दुबा दे ताके मरी नहीं आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मसलसल मिलते रहें तो दोस्तो आए शुरू करते हैं दोस्तो मिर्गी के बारे में लाइलमी और गल्द फैमिया अक्सर मरीजों के लिए जानलेवा साबद होती हैं बहुत सारे लोग इस मरस को जादू टूना या हुआई दोरे समझते हैं इसकी ज्यादातर वजुहात में पदाशी नकाइस या गर्दन तोड़ बखार वगरा होते हैं ताहम निस्व से जाइद लोगों में इसकी वज़ा सिर्व दमागी खलियों की बेरबत बरकी लहरों का इखराज होता है दोस्तों अब चरते हैं मिर्गी की अलामात की तरफ दोरे से कुछ देर पहले मरीज को अपनी उंगलियों के पोरों पर सरस्राहट महसूस होती है जो अमूमन उपर की तरफ जाती ही महसूस होती है इसके बाद मरीज बेहोश होकर दोरे में मुक्तला हो जाता है ऐसी सरस्राहट को मिर्गी की सरस्राहट या ए औरा एपिलेक्टा कहा जाता है इसके इलावा दोरे से कबल सरदर्द की शकायच भी लाहक हो सकती है कई मरीजों के नाक से एक खास मक्सूस किसम की भू आने लगती है और आंकों के सामने चगारिया उड़ती हुई महसूस होती है कई बार मरीज दोरे से पेशतर बखार में मुब्तला हो जाता है और इसका सर कदरे एक तरफ जुक जाता है मिर्गी का दोरा पढ़ते वकर मरीज अमूमन चीख मारकार एक तरफ गिर पढ़ता है और तडपने किसी कफियत तारी हो जाती है मरीज के हाथपों कांपने लग जाते हैं और जिल्द का रंग निलाहट माइल होकर खोफनाग हो जाता है मूँ से जागने करने लगती है और अमूमन जबान दांतों के नीचे आ जाती है कई मरीजों का बोलो बरास खारज हो जाता है कुछ देर बेहोशी के बाद जब मरीज को होश आता है तो इसे शिदी तकान सरदर्द या फालजी कफियत या फतूर अकल की शिकायत बखी रहती है दोस्तों अब बात करते हैं कि मरीज का हुमियोपेथिक इलाज मरेज की असल वजूहाद को जानने के बाद इनका इलाज करना चाहिए ताके मरीज मकमल शिफायाव हो सके क्यूंके अमूमन मरीजों में ये मरज किसी ना किसी वज़ा से अलामाद या मरज पैदा होता है तो पेड के कीडों का इलाज करना चाहिए नौजवान अफराद जो मेदा जिगर के अमराज में मुब्तला हो इनके मेदा जिगर का मकमल चेक अप करना चाहिए और इनकी खराबियों को दूर करना चाहिए दोस्तो अब बात करते हैं अब चलते हैं हूमियोपेथिक मेडिसन्स की तरफ के आप कौन-कौन सी अलामात के मताबद हूमियोपेथिक मेडिसन्स इस्तमाल करें ताके ये मिर्गी के मुरीज जल से जल शिफायाब हो सकें अगर रात को सोने के दुरान मिर्गी का दोरा पड़े तो ये मेडिसन बहुत अच्छा काम करती है तिशन जी कफियाद पौं की फुंगलियों में एंतन हो मुरीज रात के वकट बेचार रहे और नीद नहीं आती जिसम का हर अज़ू फड़कता महसूस होता है तो हायो सैमेस दोसो फर्ज करें दोस्तो ये मेरे हाथ में हायो सैमेस दोसो है तो आप चैंद गलोबिल के उपर चैंद कत्रे डाल कर हर चार दिन के बाद एक राख जबान पर रहा कर चूस लें नमबर दो जब मरस का अगाज हो तो ये मेडिसन के मरीज में बेहोशी पाई जाती है इसके साथ मरीज मुठियां बंका लेता है जबड़ा बंक हो जाता है मूँ में से जाग निकलती है मरीज जाग निगलने से कासर होता है और हमले के बाद शदीद नवीयस की गनूत्गी और कमजोरी पाई जाती है हाइड्रोसियानेक एसर 30 फर्स करें दोस्तों ये मेरे हाथ में हाइड्रोस्यानिक इसर थर्टी है तो आप चंद क्लोब्यूस के उपर चंद कत्रे डालकर एक दखासुपों में जबान पर रहा कर चूज लें ऐसे ही चंद क्लोब्यूस के उपर चंद कत्रे डालकर दपहर में जबान पर रहा कर मरीज होश और हवास खो बैठता है लेकिन आंखे खुली रहती हैं दौरा खतम होने के बार मरीज शदीद थकावट महसूस करें इन अलामात के साथ ये मैडिसन बहुत अच्छा काम करती है हैली बोरस दोसो फर्ज करें दोस्तो ये मेरे हाथ में हैली बोरस दोस्तो है तो के बाद एक राख जबान पर रहा कर चूस लें नमबर चार प्राणी मिर्गी और बच्चों की मिर्गी के लिए बहुत अच्छी मैडिसन है मिर्गी के दोरे के दरान जब मरीज का चेहरा और जिसम निला पड़ जाए तो ये मैडिसन मफीद है हाथ पोंगी उंगलियां ख कड़ले पड़ें तो ये मैडिसन बहुत जल्ब मफीद नताइज जाहर करती है मुरीज का चेहरा और होंट निले हो जाते हैं और आखों के डेले गर्दिश करते रहते हैं मूँ में जाग आती है दोरे से कबर मुरीज जोरदार चीख मारता है क्यूप्रमेट दोसों चांद कत्रे डाल कर हर चार दिन के बाद जबान पर रहकर चूश लें नंबर पांच दमाग में त्यूमर की वज़ा से मिर्गी का दोड़ा पड़े तो ये मैडिसन बहुत अच्छा काम करती है कलकेरिया सलफ वान एम फर्द करें दोस्तों ये मेरे हाथ में कलकेरिया सलफ वान एम है तो आप चांद गलोब्यूत के उपर चांद कत्रे डाल कर हर पंदना दिन के बाद एक राग जबान पर रहकर चूश लें नंबर छे डॉक्टर केंट के बकॉल इस मैडिसन के इस्तमाल से इस मरेज से निजात मुमकन है इस मैडिसन के मरीज में हमले का अगास हम ऐसे मरीज जिन्हें दिल में कुछ महसूस हो और मिर्गी के दोरे किसी अलामात नमाया हूं इस मैडिसन के मरीज में दोरे से कबल गला बैठ जाता है और मृड बोल नहीं सकता कलकेरिया आर्स दोस्तो फर्ज करें दोस्तो ये मेरे हाथ में कलकेरिया आर्स दोस्तो है तो आप चांद गलोबिल के उपर चांद कत्रेद डाल कर हर चार दिन के बाद जबान पर रहकर चूस लें नमबर साथ किसी जिल्दी या कसरते मजामत आरजे के दब जाने के बाद मिर्गी का आरजा लाहिक हो तो ये मैडिसन देनी चाहिए मरीज को मिर्गी के दोरे के बाद शदीद नकाहत का सामना रहता है सलफर दोस्तो फर्द करें दोस्तो ये मेरे हाथ में सलफर दोस्तो है तो आप चांद गलोबिल के उपर चांद कत्रे डाल कर हर चाह दीन के बाद जुबान पर राखकर चूस लें मिलेरिया बखार के बाद अगर मिर्जी का आरजा लाहिक हो गया हो तो ये मैडिसन मफीद होती है मरीज के अज़ा में तिशने जी जटके हाथों की उंगलियों का अंदर मुड़ जाना और गर्दन पीछे की तरफ अकड़ जाना जैसी इलामाद नमाया होती है साइना दोसो फर्द करें दोस्तो ये मेरे हाथ में साइना दोसो है तो आप चंद गलोबियों के उपर चंद कत्रे डाल कर हर चार दिन के बाद एक राग जुबान पर राख कर चूस लें नमबर नो मिर्गी के इलाज के लिए ये मेडिसन बहुत ही मशूर है इस मेडिसन के मरीज अमूमन दोरे के वकट गच खाकार पीछे की तरफ गिरते हैं और साइल और गर्दन के अजलात तिशनेज की वज़ा से पीछे की तरफ खैंच जाते हैं खौब की वज़ा से पैदा होने वाले तिशनेज और मिर्गी के लिए बेहतरीन मेडिसन है साइकोटा विरोसा थर्टी फर्द करें दोस्तों ये मेरे हाथ में साइकोटा विरोसा थर्टी हैं तो आप चंद गलोबिल के उपर चंद कत्रे डाल कर एक राख सुगों में जब जबान पर राख कर चूस लें ऐसे ही चंद गलोबिल के उपर चंद कत्रे डाल कर द पहर में जबान पर राख कर चूस लें और ऐसे ही चंद गलोबिल के उपर चंद कत्रे डाल कर शाम में जबान पर राख कर चूस लें नमबर दस ऐसे मुरीज जो अंदेरे से डरें और इन में शित्यत की बेचानी पाई जाए तो ये मैडिसन मफीद होती है सट्रा मूनियम दोसो फर्ज करें दोस्तो ये मेरे हाथ में सट्रा मूनियम दोसो है तो आप चैंद गलोब्यूल के उपर चैंद कत्रे डाल कर हर चार दिन के बाद जबान पर रहका चूस लें ग्यारा ऐसे नोजवान जो कसरते मुश्त जनी का शिकार रहे हों और इस वज़ा से मिर्गी के मर्ज में मुप्दला हो जाएं तो ये मैडिसन इंतहाई मुफीद होती है बाद मुरीजों को दुराने जमा दोरा पड़ जाता है और कभी अजाय तनासर या मेदे के मकाम से सरसराहड शुरू हो जाती है और दोरे से कबल मुरीज अमूमन चिर्चड़ा हो जाता है और अकसर बेतुकी बातें करता है और जरा जरा सी बात पर नराद हो जाता है बच्चों की ऐसी मिर्गी जिसमें इन का सर पीछे की तरफ मुड जाए तो बाफूराना थर्टी फर्ज करें दोस्तों ये मेरे हाथ में बाफूराना थर्टी है तो आप चांद ग्लोबिल्स के उपर चांद का तरे डालका एक राख सुबो में जबान पर राका चूस लें ऐसे ही चंद ग्लोबिल के उपर चंद कत्रे डाल का दपहर में जबान पर राका चूस लें और ऐसे ही चंद ग्लोबिल के उपर चंद कत्रे डाल का शाम में जबान पर राका चूस लें दोस्तों अमीर करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है, तो महरबानी फर्माग का लाइका बटन दबा ये, हम आप तमाम दोस्तों से गुझारश करते हैं, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ब्राइ महरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही बैला इ मेडिसन के मतलग और बिमारियों के मतलग वीडियो लाता रहता हूं इन वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों अगर आपको किसी भी तरह को कोई बिमारी है तो आप मेरे चैनल में जाकर बिमारी के बारे में अगली वीडियो में मिलते हैं मारी वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों मेरी अल्ला तला से दौा है कि अल्ला तला हम सबको शिफाई कामला ता फर्माए अल्ला हाफिज